हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप? आई होप आप सभी अच्छे होंगे, आपकी प्रिपरेशन भी अच्छी चल रही होंगी। उसी प्रिपरेशन में कॉन्सेप्ट को बूस्ट करने के लिए मैं सकल नारायण आपका मैथमेटिक्स मेंटोर ईजिली में आपका स्वागत करता हूँ। सो, बेटा हम यहाँ पर क्या पढ़ रहे थे? सर हम Determinants पढ़ रहे थे और Determinants का जो लेक्चर वन था हमारा, उसमें हमने Determinants की बेसिक definition है ना, बेसिक प्रॉपर्टीज, बेसिक जो टर्म्स होते हैं सारी चीज़ हमने देख ली थी। वहाँ पर हमने एक्सपांशन सीखा था one by one, two by two, three by three determinants का, और वन बाय वन को एंड टू बाय टू को डायरेक्ट सॉल्व करने की मेथड भी हमने वहाँ पर देख ली थी और उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन हमने वहाँ पर किए थे। उसी लेक्चर को आगे बढ़ाते हुए आज यहाँ पर हम एक्सपांशन की कुछ और मेथड है, कुछ और मतलब थोड़ी आसान मेथड और भी है। वैसे मैं कहूँगा तो उसको आप रिटर्न में जब पेपर होगा उसमें यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ पर आप क्या करेंगे, जब कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं वहाँ पर अगर Determinant के कुछ क्वेश्चन आते हैं ना, तो वहाँ पर इस मेथड की मदद से आप आसानी से आंसर निकाल सकते हैं, या फिर एक्सपांशन की मदद से जो आप आंसर निकालेंगे उसका आंसर को क्रॉस चेक करने के लिए इस मेथड को आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो हम मेथड पढ़ने वाले हैं ना, दोनों मेथड रहेंगी, एक Sarrus Method रहेंगी और एक Window Method रहेंगी। दोनों मेथड आप one by one, two by two, three by three सारे मैट्रिक्स में, सॉरी Determinants में अप्लाई कर सकते हैं। सो, आज के लेक्चर में हम Sarrus rule for expansion आज पढ़ेंगे और सेकंड रूल पढ़ेंगे Window Rule for expansion. ये दो रूल का आज हम डिस्कशन करने वाले हैं और इस पर बेस्ड कुछ प्रॉब्लम भी मैं आपको यहाँ पर आज क्लासरूम में सॉल्व करवाऊंगा। देखिए अभी तक अगर मैं आपसे पूछूं एक्सपांशन में हमने कौन कौन सी मेथड पढ़ ली, तो आप बोलेंगे कि सर Determinants का यदि हम एक्सपांशन, Determinant का यदि हम एक्सपांशन की बात करें तो यहाँ पर हम पढ़ चुके हैं पहला कौन सा sir, row one, row two, row three या फिर column one, column two, column three, कोई भी रो कोई भी कॉलम करस्पॉन्डिंग क्या करना, एक्सपांड कर देना, करस्पॉन्डिंग एक्सपांड कर देना। तो एक्सपांड मेथड पढ़ चुके, ठीक है, एक्सपांड मेथड पढ़ ली हमने। फिर सर वन बाय वन के लिए हम डायरेक्ट मेथड देखी थी, फिर डायरेक्ट लिख दो, अगर Determinant ऑफ सिक्स है तो सिक्स लिख दो। फिर हमने कौन सा पढ़ा सर, हमने टू बाय टू Determinant के लिए भी एक डायरेक्ट मेथड देखी थी, क्रॉस मल्टीप्लाई करो बीच में माइनस लगा दो, है ना, वो पढ़ ली थी। अब इसके अलावा और भी, जैसे इनमें तो रिस्ट्रिक्शन है, टू बाय टू में भी जो मेथड थी उसमें रिस्ट्रिक्शन था, टू बाय टू में ही अप्लाई होंगी, वन बाय वन वाला तो डायरेक्ट था, उसको हम लिख सकते हैं। लेकिन इन दोनों मेथड को यहाँ पर एक्सपांड मेथड में डायरेक्ट अप्लाई नहीं कर सकते, इनडायरेक्टली अप्लाई होती है। तो इसके अलावा और कोई मेथड हो सकती है क्या जो जनरली सब में अप्लाई हो जाए, लेकिन जो हम एक्सपांड एक्सपांड करते हैं row one, row two, row three corresponding या फिर column one, column two and column three corresponding, उससे थोड़ी सी आसान हो, तो मैं कहूँगा हाँ है, एक Sarrus rule है और एक Window Rule आपके पास है। ये दोनों मेथड लगा के आप डायरेक्ट आंसर फाइंड कर सकते हो।
सबसे पहले आता है आपके पास sarrus rule for expansion. तो sarrus rule for expansion है क्या? तो मैं कहूँगा कि भैया पहले एक काम करते हैं अपन, इसको अप्लाई करते हैं थ्री बाई थ्री में। ये आपके पास थ्री बाई थ्री का एक Determinant है, फर्स्ट रो के एलिमेंट से A one, B one, C one, second row के element A two, B two, C three and third row के एलिमेंट से A three, B three, C three. Sarrus method होती क्या है? तो यहाँ देखिए, सबसे पहले इस Determinant को यहाँ पर लिख दीजिए। तो आप बोलेंगे sir A one, B one, C one, A two, B two, C two, A three, B three, C three लिख दिया हमने। अब बताइए मैं आगे क्या करूं? तो आप बोलेंगे कि सर एक काम करिए, रो वन और रो टू दोनों को कॉपी कीजिए और यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। वैसे यहाँ पर ये स्पेस इनफ नहीं है, तो एक काम करना होगा हमें कि इसे इस मेथड के लिए हम इसे यहाँ बना लेते हैं। मुझे पता नहीं स्पेस इनफ नहीं है, तो एक काम करिए इसे यहाँ पर बनाइए फिर से। तो आप बोलेंगे sir A one, B one, C one, A two, B two, C two, A three, B three, C three बना दिया हमने। फिर, फिर क्या करने वाले थे, रो वन रो टू को कॉपी कीजिए, यहाँ पेस्ट कर दीजिए, तो ये हो जाएगा A one, B one, C one, A two, B two, C two हमने लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, इतना तो हमने कर लिया सर, sarrus rule में आगे क्या किया जाता है इतना तो हमें समझ में आ गया कि Determinant को यहाँ पर लिखना है, रो वन रो टू को भी यहाँ पर लिख देना है। अब तो मैं आपसे कहूँगा कि एलिमेंट ए वन है, हाँ सर ये रहा एलिमेंट ए वन, तो एलिमेंट ए वन सर डायगोनल बनाओ कहाँ जाएगा, बी टू पे, फिर डायगोनल बनाओ कहाँ जाएगा सर सी थ्री पे। इन तीनों को आपस में मल्टीप्लाई कर दो, डायगोनल बनाया आपस में मल्टीप्लाई करा क्या मिलेगा A one B two C three मिल गया। फिर सर ए टू के साथ ये कर सकते हैं, हाँ बिल्कुल करिए, डायगोनल बनाइए फिर डायगोनल बनाइए, तो क्या मिलेगा आपको सर, यहाँ मिल जाएगा A two B three C one. आगे सर एक बार और करना है, ठीक है कर लीजिए। तो ए थ्री से हमने डायगोनल बनाया तो हमें मिल जाएगा A three B one C two. Sir आगे भी तो किया जा सकता है इसको, चलो चेक करते हैं आगे ये अप्लाई हुआ कि नहीं होगा। और ये टू है ना, तो आप बोलेंगे सर ए वन से बी वन को डायगोनल बना दिया, लेकिन आगे और कोई एलिमेंट नहीं मिल रहा है जिससे हम डायगोनल बनाए, तो मतलब ये आगे अप्लाई नहीं होने वाला है, आपको यहीं रुक जाना है। अब, अब मैं क्या करूँगा बताओ, इतना तो मैंने कर लिया। अब सर रिवर्स प्रोसेस लगा दीजिए, यहाँ से किया ना, अब यहाँ से करिए, यहाँ से डायगोनल बनाइए, क्या मिला C one B two A three, क्या मिला C one B two A three. फिर यहाँ से डायगोनल बनाइए C two B three A one हो गया। फिर, फिर सर यहाँ से डायगोनल बनाइए C three B one A two, ये हो गया। अब हमें क्या करना है, कुछ नहीं, ये आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको ये रियल वैल्यू मिलेगी, इन तीनों रियल वैल्यू को ऐड कर दो, और जब इन तीनों रियल वैल्यू को ऐड करोगे तो मान लेते हैं कि यहाँ पर कुछ एन मिलने वाला है, ठीक है, वो करते रहना, हम आगे क्वेश्चन में भी करेंगे तो पता चलेगा एन क्या है। और यहाँ पर भी सेम आप अप्लाई करोगे, यहाँ क्या मिलेगा, पी मिल जाएगा, ठीक है सर, ये दो रियल वैल्यू मिल गई एन और पी। अगर A one, A two, A three, B one, B two, B three, C one, C two, C three real है तो ठीक है। Determinant कैसे फाइंड करेंगे सर, कुछ नहीं, यहाँ पर डेल्टा लिखिए, पी माइनस एन, क्या पी माइनस एन, बस यही था, यही sarrus rule था, बस इतना था। डेल्टा आपका आ जाएगा, मतलब Determinant आपका आ जाएगा। चलो इसको एक क्वेश्चन में अप्लाई करके देखते हैं तो हमें पता चल जाएगा हमारा आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, है ना। यहाँ पर ये थ्री बाय थ्री का आपके पास एक Determinant है, हाँ सर, मैं बोलूँगा उसको सॉल्व करिए, तो सबसे पहले आप बोलेंगे सर एक काम करते रो वन करस्पॉन्डिंग एक्सपांशन कर लेते हैं, लेकिन मैं कहूँगा कि भैया वो थोड़ा बहुत ज़्यादा लेंथी है और उसमें एलजेब्रिक ऑपरेशन बहुत आने वाले हैं, एडिशन सब्ट्रैक्शन, और वहाँ पर अक्सर आप लोग गलती करते हो, अक्सर आप लोग क्या सभी गलती करते हैं। तो मैं क्या करूँ, आप बोलेंगे सर sarrus rule लगा दीजिए। sarrus rule बहुत आसान है, अभी हमने पढ़ा है, उसकी मदद से देखते हैं इसका आंसर आता है कि नहीं आता है। तो sarrus rule में करते क्या थे सर, sarrus rule में हम क्या करते थे, Determinant है ना, इसे उठा के यहाँ पेस्ट कर दीजिए, ठीक है भैया मैं पेस्ट कर देता हूँ, three two five nine minus one four two three minus five. अब बताओ अब आगे मैं क्या करूं सर, sarrus rule में इतना करने के बाद रो वन रो टू जो है, हाँ उसको कॉपी कीजिए और यहाँ पेस्ट कर दीजिए, ठीक है कर देते, ये हमने कर दिया। अब बताइए आगे मैं क्या करूं सर, बहुत आसान है। यहाँ पर हमने क्या किया था कि लेफ्ट हैंड साइड सबसे पहले क्या मिला, थ्री, थ्री को मल्टीप्लाई कीजिए माइनस वन से, क्या हो जाएगा minus three, minus three multiply कर दीजिए माइनस फाइव से, देखो थ्री मल्टीप्लाई हुआ माइनस वन से, माइनस वन मल्टीप्लाई हुआ माइनस फाइव से, तो three into minus one into minus five क्या हो जाएगा फाइव, क्या मिला फिफ्टीन, तो यहाँ पर क्या आएगा फिफ्टीन। ये रफ वर्क को हटा दीजिए, ये हो गया। अब सर नाइन थ्री से मल्टीप्लाई होगा twenty seven plus three five से मल्टीप्लाई होगा कितना मिल जाएगा फिफ्टीन, नाइन थ्री से मल्टीप्लाई ट्वेंटी सेवन प्लस नहीं आएगा सॉरी, ट्वेंटी सेवन फाइव से मल्टीप्लाई होगा तो क्या मिलेगा सर, ट्वेंटी सेवन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा थ्री, फाइव टू ज़ा टेन, टेन थ्री वन थर्टी फाइव, तो वन थर्टी फाइव, ठीक है भैया ये आ गया। अब सर टू टू से मल्टीप्लाई होगा फोर, फोर फोर से मल्टीप्लाई होगा सिक्सटीन, तो यहाँ पर आ जाएगा सिक्सटीन।
ठीक है, ये आ गया। अब वो क्या करते थे सर, इनको ऐड कर दीजिए, five five ten, ten six sixteen, one यहाँ पर आ गया, one one two, two three five, five one six और वन सिक्स सिक्स यहाँ पर आ गया। अब क्या करेंगे सर, यहाँ पर अब हम फाइव को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फाइव मिल जाएगा, माइनस फाइव टू से मल्टीप्लाई होगा तो क्या मिलेगा, माइनस टेन, ये आ गया है ना। अब सर फोर थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो क्या मिलेगा, ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो सर ट्वेल्व थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो thirty six, minus five two से मल्टीप्लाई होगा तो minus ten, minus ten nine से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस नाइन्टी। इन तीनों को ऐड कर दो, minus ten plus thirty six minus ninety, minus ten minus ninety कितना हो जाएगा sir, minus hundred plus thirty six, तो माइनस हंड्रेड प्लस थर्टी सिक्स कितना होगा सर, हंड्रेड में से थर्टी सिक्स को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, फोर आ गया यहाँ पर, नाइन में से थ्री जाएगा सिक्स आ जाएगा, सिक्सटी फोर, और बड़े डिजिट का साइन क्या है माइनस का, तो माइनस सिक्सटी फोर, तो इसका एडिशन क्या आने वाला है माइनस सिक्सटी फोर, लिख दीजिए माइनस सिक्सटी फोर। क्या करते थे हम सर, डेल्टा फाइंड करते थे, ठीक है। डेल्टा के लिए हम क्या करते थे सर, यहाँ पर ये था P, ये था N, P में से N को सब्ट्रैक्ट कर देते थे, तो ये आ गया P, ये आ गया N, P में से N को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, P की वैल्यू 166 माइनस N की वैल्यू कितनी है माइनस सिक्सटी फोर, तो delta is equal to bracket open करेंगे तो क्या होगा सर, 166 में 64 ऐड हो जाएगा, 6 प्लस फोर कितना हो जाएगा 10, यहाँ पर आ गया जीरो, यहाँ पर आ गया 1, 6 प्लस सिक्स कितना हो जाएगा 12, 12 प्लस वन थ्री, यहाँ पर आ गया 3, एक मिनट, 6 और 4 को ऐड करेंगे 10 आ जाएगा, 0 आ गया, 1 आ गया, six plus six twelve, twelve plus one thirteen, thirteen यहाँ पर 1 यहाँ पर 1 1 2, 2 3 0, सर इसका आंसर आ जाएगा 2 3 0, ये इसका फाइनल सॉल्यूशन है। आया समझ में? इसका आंसर है 2 3 0। तो आपको समझ में आ गया होगा कि Sarrus Method की मदद से हम थ्री बाय थ्री का Determinant आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। कम कैलकुलेशन है इसमें भैया उसके मुकाबले, वहाँ तो बहुत ज़्यादा है, ब्रैकेट ओपन करो, addition sub addition subtraction, addition subtraction, फिर ब्रैकेट ओपन, फिर टू बाय टू का Determinant, फिर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन है। उसके मुकाबले यहाँ कैलकुलेशन सर बहुत कम है, इसको हम कर सकते हैं। रिटर्न पेपर जब अगर आपका आएगा है ना, तो जैसे मान लो अगर आपका रिटर्न पेपर आता है तो वहाँ पर आप वो वाली मेथड लगाओ ना कि ये वाली। लगाने के बाद जो आंसर आएगा हाँ उसको चेक करने के लिए आप ये वाली मेथड रफ वर्क में करके चेक कर सकते हो कि हाँ भी अगर 2 3 0 वहाँ भी आ रहा है यहाँ भी आ रहा है, मतलब हमारा आंसर सही है, हमें पूरे पूरे अंक मिलेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं ना, ये मेथड तो आपको समझ में आ गई।
एक और क्वेश्चन आपके पास है, क्वेश्चन क्या है, if A B C belong कर रहे हैं रियल नंबर से, ठीक है sir, A B C belong कर रहे हैं रियल, रियल नंबर से, find the number of real root of the equation, real root of the equation find करना है। क्या करोगे सर, एक्सपांशन की मदद से तो इसको हम सॉल्व कर सकते हैं, और Determinant जीरो के इक्वल गिवन है, तो यहाँ से कोई ना कोई इक्वेशन मिलेंगे, हमें नहीं पता उसकी डिग्री क्या होने वाली है, है ना, लेकिन इक्वेशन मिल जाएंगी और वहाँ से एक्स की वैल्यू निकालेंगे और वहाँ से देखेंगे कि रियल रूट हमें क्या मिल रहा है। ये हमारा एल्गोरिथम बनकर तैयार हो गया। तो मैं कहूँगा कि भैया Determinant जो है उसको एक्सपांशन की मदद से अगर करोगे तो वैसे ऑलरेडी वेरिएबल है, फिर प्लस माइनस, फिर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगा, बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन यहाँ पर आने वाली है। तो एक काम करते हैं, Sarrus Method लगाते क्या अपन, उससे तो जल्दी हो जाएगा ना भाई, कैलकुलेशन कम है, फिर चेक कर लेंगे Determinant की जो वैल्यू आएंगे उसको जीरो के इक्वल पुट करके, ये बोल रहा है ना Determinant जीरो के इक्वल है, बस ये कर लेंगे हम, है ना। तो इसमें हम Sarrus Method लगा के देखते हैं क्या होगा। आप बोलोगे sir row one row two row three direct लिख देंगे तो ये हो जाएगा X C minus B minus C X A B minus A X. अब आगे मैं क्या करूंगा, आप कहेंगे कि sir row one row two को कॉपी कीजिए, यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। ठीक है भैया मैंने कर देता हूँ ये। अब बताओ मैं अब आगे क्या करने वाला हूँ। तो आप कहेंगे कि सर एक काम करिए, एक्स एक्स से मल्टीप्लाई होगा क्या होगा, x power two, x power two x से मल्टीप्लाई होगा क्या मिलेगा, एक्स पावर थ्री। तो यहाँ पर हमें मिल गया सर एक्स पावर थ्री। ठीक है, माइनस सी माइनस ए से मल्टीप्लाई होगा तो क्या मिलेगा, C A, C A minus B से मल्टीप्लाई होगा तो क्या मिलेगा, माइनस ए बी सी। तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस ए बी सी। ठीक है भैया ये भी आ गया। अब सर बी सी से मल्टीप्लाई होगा, सी ए से मल्टीप्लाई होगा तो ये बन गया ए बी सी। लिख दीजिए सर यहाँ पर ए बी सी। ठीक है भैया मैं लिख देता हूँ। फिर क्या करते थे सर, इन तीनों को ऐड कर देते थे, तो ठीक है ऐड करके देखते हैं, x power three plus of minus A B C plus of A B C. क्या करूंगा मैं सर, यहाँ ब्रैकेट ओपन कर देंगे, मैग्नीट्यूड में सेम है, अपोजिट साइन के कैंसिल हो जाएंगे, एक्स पावर थ्री मिलेगा सर हमें यहाँ पर। ठीक है लिख दीजिए एक्स पावर थ्री, ये आ गया, ये आ गया ना। अब बताओ मैं क्या करूंगा सर, ये वाला तो हो गया, अब ये वाला डायगोनल बनाएंगे हम, तो माइनस बी मल्टीप्लाई हो जाएगा एक्स से, माइनस बी मल्टीप्लाई होगा एक्स से तो ये हो जाएगा minus B x, minus B x multiply होगा बी से तो क्या मिलेगा, माइनस बी स्क्वायर एक्स, तो माइनस बी स्क्वायर एक्स मिल गया आपको, ये आ गया। फिर माइनस ए, ए से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस ए स्क्वायर आ जाएगा, ये आ गया। माइनस ए स्क्वायर एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस ए स्क्वायर एक्स आ जाएगा। ठीक है सर ये भी आ गया है ना, ये भी हम लिख देंगे।
अब आगे क्या करूंगा मैं, तो आप कहेंगे कि सर x मल्टीप्लाई होगा c से तो ये हो जाएगा एक्स सी, फिर ये मल्टीप्लाई होगा माइनस सी से तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस सी, और जैसे ही ब्रैकेट ओपन करेंगे तो minus c square into x, तो यहाँ पर आ गया minus c square into x. ठीक है भैया, ये मैंने लिख दिया। अब बताइए आगे क्या करूँ, तो आप कहेंगे सर इनको ऐड कर दीजिए। ठीक है, ऐड करके देखते हैं, तो यहाँ ऐड करेंगे minus b square x plus of minus a square x plus of minus c square x. ठीक है, ऐड कर दिया। यहाँ पर सर, यहाँ पर माइनस कॉमन ले लेंगे, एक काम करें माइनस कॉमन ही मत लीजिए आप, तो x कॉमन ले लीजिए। जैसे मैं x कॉमन लूंगा क्या मिला, minus b square minus a square minus c square, ये वैल्यू मिली ना, तो इसको यहाँ लिख सकता हूँ मैं, हाँ सर लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा x times of in bracket minus a square minus b square minus c square. बाकी जो रफ वर्क है इसको आप हटा दीजिए, ये आ गया। P क्या है सर, ये रहा P। N क्या है सर, ये रहा N। Determinant कैसे फाइंड करते थे, कुछ नहीं sir, P minus N, P minus N, so determinant is equal to हो जाएगा P minus N। P क्या है, x पावर थ्री, लिख दिया x power three minus N की वैल्यू क्या है सर, ये रही x times of in bracket minus a square minus b square minus c square. अब मैं क्या करूं सर, ये जो Determinant है, हाँ डेल्टा, इसकी वैल्यू तो हमें गिवन है। क्या गिवन है भैया सर, इसकी वैल्यू ये जो वर्टिकल बार ये Determinant को रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना, इसकी वैल्यू जीरो के इक्वल है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो आप जीरो पुट करिए। ठीक है भैया, हम जीरो पुट कर देते हैं, यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में पुट कर दिया, राइट हैंड साइड में x power three minus x times of minus a square minus b square minus c square मिल गया मुझे। अब सर इसको हम अरेंज करके लिखे तो x power three minus x of, यहाँ से माइनस कॉमन ले लीजिए तो माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ पर आ जाएगा प्लस एक्स और यहाँ पर बचेगा a square plus b square plus c square और यहाँ पर आ जाएगा जीरो। ये हो गया। अब मैं क्या करूँगा सर, यहाँ से एक्स कॉमन ले लेंगे, जैसे ही मैं एक्स कॉमन लूँगा यहाँ पर बचेगा x power two plus of, यहाँ पर बचेगा ये एक्स कॉमन ले लें, यहाँ पर बचेगा one, one times of a square plus b square plus c square is equal to zero. Sir यहाँ से हमें दो केस मिलेंगे, कौन कौन से दो case sir, left hand side में दो टर्म्स, कौन कौन से दो टर्म्स सर, एक ये वाला टर्म्स और एक ये वाला टर्म्स, इनका डॉट प्रोडक्ट जीरो के इक्वल है। ये कब पॉसिबल है, जब ये भी जीरो के इक्वल हो और ये भी जीरो के इक्वल हो। ठीक है, तो इसे जीरो के इक्वल पुट कर दो, फिर इसे जीरो के इक्वल पुट कर दो। तो पहला केस क्या बना, एक्स की वैल्यू जीरो, केस वन।
X is equal to zero. क्या ये रियल सॉल्यूशन है? हाँ सर, जीरो तो रियल नंबर में एग्जिस्ट करता है, तो ये तो रियल सॉल्यूशन बन गया। केस वन से तो हमें एक रियल सॉल्यूशन मिल ही गया है। क्वेश्चन में हमसे पूछा गया था find the number of real root, तो सर ये जो x is equal to zero इसका रूट है क्या? हाँ बिल्कुल, इसको सेटिस्फाई कर रहा है ना, जैसे जीरो पुट कर दे लेफ्ट हैंड साइड जीरो हो जा रहा है, इज इक्वल टू जीरो है, तो ये एक रूट मिल गया। दूसरा रूट कहाँ से मिलेगा भैया? केस टू से मिलेगा आपको दूसरा रूट। केस टू क्या रहा? ये रहा, x power two plus of a square plus b square plus c square is equal to zero, ये आ गया। यहाँ से सेकंड रूट क्या मिलेगा? तो सर इसको सॉल्व करेंगे, सो एक्स पावर टू इन तीनों को राइट हैंड साइड में शिफ्ट कर देंगे तो ये हो जाएगा minus a square minus b square minus c square. अब मैं क्या करूंगा सर, इसको सॉल्व करना है, यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालना है। चलो ठीक है, निकाल के देखते हैं क्या आती है। So x power two as it is, हाँ सर राइट हैंड साइड से माइनस कॉमन ले लूँ क्या मैं? ठीक है, माइनस कॉमन ले लिया, तो ब्रैकेट में क्या बचेगा? A square plus b square plus c square. अब मैं क्या करूं सर, मुझे हमें x की वैल्यू चाहिए और यहाँ पर x पावर टू है, तो एक काम करते हैं स्क्वायर रूट ले लेते हैं बोथ साइड। ठीक है भैया, स्क्वायर रूट बोथ साइड ले लेंगे। सो लेफ्ट हैंड साइड में क्या मिलेगा आपको sir, square root m square वाली प्रॉपर्टी यहाँ पर अप्लाई कर देंगे। स्क्वायर रूट एम स्क्वायर ये होता है मॉड ऑफ एम के इक्वल, मॉड ऑफ एम के इक्वल, तो ये क्या हो जाएगा मॉड ऑफ एक्स, क्या बनेगा mod of x is equal to. Right hand side में मैं क्या कर सकता हूँ सर, राइट हैंड साइड में एक काम ये किया जा सकता है, जो minus of in bracket a square plus b square plus c square है, इसको हम लिख सकते हैं minus one times of square root, sorry minus one times of into a bracket b square plus c square. तो यहाँ पर मॉड एक्स और यहाँ पर हम पावर डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे तो हो जाएगा square root minus one into square root a square plus b square plus c square. ये स्क्वायर रूट माइनस वन कहीं देखा हुआ लग रहा है क्या? हाँ सर देखा हुआ तो लग रहा है, कॉम्प्लेक्स नंबर में है ये, हम पढ़ चुके हैं कॉम्प्लेक्स नंबर को। स्क्वायर रूट माइनस वन क्या होता है सर, ये आयोटा के इक्वल होता है, तो यहाँ पर आ जाएगा iota times of square root a square plus b square plus c square, और ये किसके इक्वल है, मॉड एक्स। मॉड एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, plus minus x, plus minus x लिख सकते हैं ना। हाँ सर देखो ना, ये था मॉड, मॉड एम क्या हो जाएगा, प्लस माइनस एम हो जाएगा, सेम प्रॉपर्टी यहाँ लगा दी, प्लस माइनस को राइट हैंड साइड में शिफ्ट कर दो तो हो जाएगा plus minus iota times of square root a square plus b square plus c square. तो मुझे एक बात बताओ, यहाँ से रूट मिले? हाँ सर यहाँ से भी हमें रूट मिल गए। कितने रूट मिले? दो, एक प्लस साइन वाला एक माइनस साइन वाला, और यहाँ पर सर एक रूट, टोटल तीन रूट हमें मिले हैं।
तीन रूट मिलने भी थे, क्यों? क्योंकि यहाँ देखो ना पावर क्या है थ्री, तो मैक्सिमम नंबर ऑफ रूट कितने मिलेंगे, थ्री मिलेंगे आपको। लेकिन क्वेश्चन में पूछा गया था कि टोटल नंबर ऑफ रूट कितने होना चाहिए, सर थ्री होना चाहिए। चलो ठीक है, चेक करते क्या यही क्वेश्चन था क्या, find the number of real root. भैया रियल रूट की बात पूछी गई थी, टोटल नंबर ऑफ रूट नहीं पूछ रहा है। इन तीनों में से रियल रूट कौन कौन से, सर ये तो दोनों तो इमेजिनरी है, ठीक है, एक ही है रियल रूट, तो नंबर ऑफ रियल रूट कितने हो जाएंगे, वन। क्या होंगे number of real root, number of real roots कितने हो जाएंगे, ओनली वन। ये आपका फाइनल आंसर होगा। और वो किसके इक्वल होगा roots, sir x is equal to zero के इक्वल, यही एक रूट है हमारे पास, बाकी दो रूट तो हमको इमेजिनरी मिल रहे हैं, ठीक है। तो Sarrus Method आपको समझ में आ गया, sarrus rule मैंने आपको समझा दिया, दो क्वेश्चन हमने करे, अच्छे अच्छे क्वेश्चन थे उस पर, Determinant भी हमने फाइंड किया, और एक क्वेश्चन था कि नंबर ऑफ टोटल रूट्स हमें फाइंड करना था, वहाँ से पॉलिनोमियल इक्वेशन बन रही थी और Determinant जीरो के इक्वल दे दिया गया था, तो वहाँ पर हमने Sarrus Method लगा के Determinant जीरो के इक्वल पुट करा, पॉलिनोमियल क्या बन गई, इक्वेशन में कन्वर्ट हो गई, और वहाँ से हमने रूट निकाले, पॉलिनोमियल की डिग्री थ्री थी तो नंबर ऑफ रूट कितने मिले, थ्री मिले, और दो इमेजिनरी रूट थे सर, एक था रियल रूट, और हमसे पूछा गया था real root, number of real root, तो हमारा फाइनल सोल्यूशन हो जाएगा number of real root is equal to one, ठीक है, वो हो गया। अब आता है Window rule for expansion. अब Window rule for expansion में क्या करेंगे हम, सोच के देखो, सारस तो आपको बता दिया मैंने, विंडो वाले में देखते तो विंडो वाले में मान लीजिए कि एक Determinant गिवन है, ठीक है सर, पहले रो के एलिमेंट से A one B one C one, second row A two B two C two, third row A three B three, sorry हाँ A three B three C three, सही लिख रहे हैं हम, है ना, A one B one C one, A two B two C two, A three B three C three. अब बताइए Window rule में मैं क्या करूंगा सर, सारस वाला तो हमको पता था, विंडो वाले में क्या करेंगे आप बताइए। तो देखो विंडो वाले में मैं क्या करूंगा, A one B one C one, मतलब इस Determinant को यहाँ डायरेक्ट लिख दूंगा, वहां भी हम यही कर रहे थे, लिख दीजिए। अब क्या करेंगे हम, यहां ध्यान दीजिए, ये थ्री बाई थ्री चल रहा है, हाँ सर, यहाँ एक विंडो बन रही है वाली, हाँ सर ये विंडो बन रही, इसको कॉपी कीजिए, यहाँ पेस्ट करिए, तो ए टू बी टू है तो यहाँ पर आ जाएगा A two B two, A three B three है तो यहाँ पर आ जाएगा ए थ्री बी थ्री। अब क्या करेंगे सर, बहुत आसान है अब तो, इसको इसके साथ क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इसके साथ, इसको इसके साथ और इसको इसको, और सेम मेथड यहाँ लगा देंगे। ठीक है भैया मैंने लगा दी, क्या इससे आंसर आ जाएगा? नहीं सर इससे नहीं आएगा। डेल्टा इज इक्वल टू क्या आएगा, रो वन, रो वन क्या है, ए वन, तो लिख दीजिए ए वन, लिखा ए वन, हाँ सर लिख दिया। फिर इन ब्रैकेट यहां दिख रहा है, सिर्फ इसको देखिए वाले पार्ट को, क्या कर रहे थे हम, cross multiply B two C three minus C two B three plus B one, B one के साथ क्या आएगा, ये वाला विंडो, तो यहां लगा दीजिए क्या, सी टू ए थ्री, minus A two C three plus C one C one, C one के साथ कौन सा विंडो बनेगा, ये वाला लगाइए, A two B three minus B two A three, बस सॉल्व कर लो, आंसर आ जाएगा। अब यहाँ जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो A one B one C one A two B two C three and A three B three C three में एक पॉलिनोमियल बनेगी, ठीक है। इस पर जब हम क्वेश्चन करेंगे तब हमें इसको सॉल्व करने में आंसर मिल जाएगा। तो मैं डायरेक्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ता हूँ, है ना। ये मेथड समझ में आया आपको, ये रूल समझ में आया, क्या करना है, विंडो बनाना है और रो वन करस्पॉन्डिंग एक्सपांशन कर देना है, बस, और कुछ नहीं करना है। तो इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन है, उसको देखते हैं हम। देखिए क्या बोला गया है, एक्सपांड करना है थ्री बाय थ्री Determinant को। रो वन के एलिमेंट से वन टू थ्री, रो टू के एलिमेंट से four six two and row three के एलिमेंट से फाइव नाइन एंड फोर। क्या करेंगे हम सर, सबसे पहले ये row one row two row three को कॉपी करके हम पेस्ट कर देंगे, ठीक है, कर देते हैं one two three four six two five nine four, ये कर दिया। अब आगे क्या करेंगे सर, यहाँ एक विंडो बन रही है, इसको कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, ठीक है भैया मैं कर देता हूँ। सो फोर सिक्स फाइव नाइन ये कर दिया। अब आगे क्या करूँगा मैं सर, इसे ये हो जाएगा डेल्टा के इक्वल और रो वन का करस्पॉन्डिंग एक्सपांशन होगा। सबसे पहले तो हम यहाँ पर ये ऐसा कुछ कर रहे थे, ठीक है भैया ये कर दीजिए। रो वन का फर्स्ट एलिमेंट क्या है, वन वन, वन के साथ कौन सा विंडो आएगा, ये वाला, करिए। तो six into four twenty four minus nine into two eighteen, फिर प्लस टू रो वन का सेकंड एलिमेंट, सेकंड एलिमेंट के साथ क्या आएगा, सेकंड विंडो, तो यहाँ पर आ जाएगा five into two ten minus four into four sixteen, फिर क्या आएगा रो वन का थर्ड एलिमेंट थ्री प्लस थ्री, इसके साथ ये वाला विंडो करिए, four into nine thirty six minus five into six thirty, twenty four minus eighteen क्या मिलेगा, six plus two times of ten minus six क्या मिलेगा, minus six plus three times of thirty six minus thirty क्या मिलेगा सर, सिक्स मिलेगा, सिक्स टू इंटू माइनस सिक्स क्या मिलेगा, minus twelve plus six into three sir eighteen हो जाएगा। डेल्टा इज इक्वल टू, यहाँ ध्यान दीजिए, सिक्स माइनस ट्वेल्व प्लस एटीन, तो सर ये मिल जाएगा सिक्स और ये हो जाएगा ट्वेल्व के इक्वल, ठीक है, ट्वेल्व के इक्वल हो जाएगा। तो ये हमारा फाइनल सॉल्यूशन है इस थ्री बाय थ्री Determinants का। इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन है, है ना, एक थोड़ा ठीक ठाक क्वेश्चन है, उसको भी सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर एक्चुअली ये क्वेश्चन इसलिए मैं ठीक कहूँगा क्योंकि यहाँ पर वेरिएबल आ गए है ना, वहाँ तो रियल वैल्यू थी वन टू थ्री फोर या कोई भी वैल्यू हम पुट कर सकते हैं इनकी जगह। यहाँ पर सर अब वेरिएबल आ गए, एक्स है, ए है, बी है, सी है। और एक चीज़ बहुत अच्छी है सर कि ए की वैल्यू में गिवन है वन के इक्वल, बी की वैल्यू जीरो के इक्वल गिवन है, सी की वैल्यू टू के इक्वल गिवन है। पुट कर देंगे तो क्या बचेगा सर, ये लीनियर इक्वेशन के फॉर्म में बन जाएगा और फिर इसको एक्सपांड करेंगे तो कोई पॉलिनोमियल बनेंगे एक्स के फॉर्म में, और वही तो वो पूछ रहा है, then find the polynomial of x, polynomial x find करके दीजिए उसको। तो क्या करोगे सर, sarrus rule तो हम दो क्वेश्चन कर चुके, Window Rule पे भी एक क्वेश्चन करा है, तो एक और क्वेश्चन ये जो है इसको हम Window Rule की मदद से ही करना पसंद करेंगे, है ना। तो एक क्या होगा, Window Rule की थोड़ी प्रैक्टिस हो जाएंगी हमारी। तो Window Rule में हम क्या करते थे सर, Window Rule तो बाद में अप्लाई करेंगे, पहले तो ये ए बी सी की वैल्यू पुट करके इसको थोड़ा सिंप्लीफाई फॉर्म में कन्वर्ट कर दीजिए, ठीक है। ए की वैल्यू क्या है वन, तो ये हो जाएगा one minus x, C as it is, B as it is, C as it is, B as it is, B, एक मिनट, ये direct as it is put करने की जरूरत ही नहीं है, ए बी सी की वैल्यू गिवन है ना मैं, हाँ। सी की वैल्यू क्या है टू, टू आ जाएगा, बी की वैल्यू क्या है जीरो, जीरो आ जाएगा, सी की वैल्यू क्या है सर टू के इक्वल टू आ जाएगा, बी की वैल्यू क्या है सर जीरो के इक्वल, तो जीरो माइनस एक्स क्या हो जाएगा माइनस एक्स। ए की वैल्यू क्या है वन, वन पुट करिए, बी की वैल्यू क्या है जीरो, जीरो पुट कर दीजिए, ए की वैल्यू क्या है वन, तो आप यहाँ पुट करेंगे वन, सी की वैल्यू क्या है सर टू, तो ये जाएगा टू माइनस एक्स। सर एक चीज़ और थी, थोड़ा डाउट था कि डायरेक्ट उन्होंने ये Determinant क्यों नहीं दिया, यहाँ पर ए बी सी की वैल्यू दे दी और फिर बोला पुट करो, फिर Determinant फाइंड करो, फिर क्वेश्चन सॉल्व करो। तो भैया ऐसा है कि वो चाहता है कि आप गलती कर दो, ए बी सी की वैल्यू पुट करते समय कुछ प्लस माइनस की गलती कर दो आप, या फिर ए की जगह बी की या फिर बी की जगह सी की, कहीं ना कहीं आप वैल्यू पुट कर दो। नाइन एलिमेंट्स है ना, कहीं ना कहीं एक एलिमेंट में आप गलती कर दो, फिर आपका आंसर ही नहीं आएगा। वो यही चाहता है, इसलिए आपको यहाँ पर सावधानी से वैल्यू पुट करनी है। देखो ए पुट करेंगे तो वन माइनस एक्स, सी की वैल्यू क्या है टू, टू पुट कर दिया यहाँ पर, बी की वैल्यू क्या है जीरो, हाँ सर रो वन सही है। रो टू चेक करते हैं, यहाँ पर सी है तो टू आ गया, बी की वैल्यू जीरो तो जीरो माइनस एक्स आ गया, ए की वैल्यू क्या है वन तो यहाँ पर वन आ गया, बी की वैल्यू क्या है जीरो, जीरो पुट कर दिया, ए की वैल्यू क्या है वन तो यहाँ पर वन आ गया, सी की वैल्यू क्या है टू तो टू माइनस एक्स यहाँ पर आ गया, ठीक है, इतना कर दिया। अब लगाइए Window Rule. तो Window Rule में क्या करते हैं, कुछ नहीं सर, ये रो वन रो टू रो थ्री को डायरेक्ट यहाँ पर लिख देते तो ठीक है, लिख देते हैं one minus x two zero two minus x one zero one two minus x, ये कर दिया हमने। रो वन रो टू दोनों को कॉपी करेंगे, यहाँ पेस्ट कर देंगे, कर दीजिए।
अगर यहाँ पुट कर देंगे तो क्या होगा सर, ये तो sarrus rule बन जाएगा। sarrus rule से क्वेश्चन सॉल्व करना है क्या? नहीं सर, Window rule से करना है, तो यहाँ पर हम ये नहीं करने वाले। फिर क्या करेंगे, तो ठीक है इसको हटाइए। क्या करेंगे सर, यहाँ पर एक विंडो बन रही है, ये रही, इस विंडो को कॉपी करेंगे, यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। ठीक है भैया, कर दीजिए, two minus x zero one, ये कर दिया। अब, अब क्या करेंगे सर, पहले तो इनको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए। ठीक है भैया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया मैंने। अब रो वन के करस्पॉन्डिंग इसको एक्सपांड कर देंगे, वो डेल्टा के इक्वल होगा सर। ठीक है भैया, रो वन करस्पॉन्डिंग एक्सपांड करते हैं। रो वन का फर्स्ट एलिमेंट क्या है, वन माइनस एक्स, किससे मल्टीप्लाई होगा, इस विंडो के क्रॉस मल्टीप्लाई से, तो ये हो जाएगा minus x into two minus x minus of one, ये आ गया। ठीक है, रो वन का सेकंड एलिमेंट क्या है, टू, तो यहाँ पर आ जाएगा प्लस टू, टू आ गया, टू के लिए सेकंड विंडो लगेंगी ये वाली, करिए जीरो वन से मल्टीप्लाई होगा क्या आएगा, zero minus of two times of two minus x, ये आ गया। रो वन का third element sir, third element है जीरो, ठीक है लिखा जीरो, उसके करस्पॉन्डिंग थर्ड एलिमेंट, थर्ड विंडो आने वाला है, लेकिन थर्ड विंडो को जो भी वैल्यू आएंगे जीरो से मल्टीप्लाई हो क्या हो जाएंगी, जीरो हो जाएंगी। तो लिखने की जरूरत नहीं है, उसको आगे सॉल्व करने की जरूरत नहीं, वो जीरो ही रहेगा। तो इतना थोड़ा सा आपको दिमाग दौड़ाना है ना, वरना फिर आप बोलोगे बाद में कि नहीं सर ये तो हमको पता था, तो आपने हमारा टाइम वेस्ट, मतलब हमने हमारा खुद का टाइम वेस्ट कर दिया। इतना आपको ध्यान रखना है। अब क्या करेंगे sir, one minus x as it is लिखे रहने देंगे। उन्होंने बोला है पॉलिनोमियल मिलने वाली एक्स में, तो इसको पूरा सॉल्व करना पड़ेगा और जो भी पॉलिनोमियल मिलेंगी वो हमारा आंसर होगा। तो one minus x as it is, यहाँ पर ब्रैकेट ओपन करिए, तो ब्रैकेट की ईच टर्म, ये वाला ब्रैकेट माइनस एक्स से मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो minus two x plus x square minus one plus two into two minus four, minus four bracket में मल्टीप्लाई होगा तो क्या मिलेगा, एक काम करो माइनस फोर आ रहा है ना, यहाँ पर माइनस फोर लिख दो और ये टू माइनस एक्स वाला ब्रैकेट एज इट इज। अब इसे एक न्यू स्लाइड में हम सॉल्व करते हैं ना, तो वन माइनस एक्स मल्टीप्लाई होगा minus two x plus x square minus one से, फिर माइनस फोर मल्टीप्लाई होगा टू माइनस एक्स से, किसके इक्वल है ये सर, ये डेल्टा के इक्वल है, किसके, डेल्टा के इक्वल है। अब क्या करेंगे सर, यहाँ ब्रैकेट ओपन करेंगे, वन मल्टीप्लाई होगा इस पूरे के पूरे पॉलिनोमियल से, तो minus two x plus x square minus one, फिर माइनस एक्स मल्टीप्लाई होगा तो माइनस एक्स मल्टीप्लाई कर दीजिए minus two x plus x square minus one से। हम यहाँ पर माइनस फोर मल्टीप्लाई करेंगे, so minus four into two minus minus plus four minus four into minus x क्या हो जाएगा सर, ये फोर एक्स हो जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा साइन प्लस का। So delta is equal to, इसे अरेंज करके लिखिए, x power two minus two x minus x क्या हो जाएगा, minus three x, minus three x minus one एक मिनट, ये नहीं करना है, यहाँ पर हमने एक गलती ये कर दी क्योंकि यहाँ पर ब्रैकेट ओपन होगा पहले ये वाला, फिर हम इसमें एल्जेब्रिक ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। तो इसे अरेंज करके लिखिए x power two minus two x minus one. अब यहाँ पर जब हम ब्रैकेट ओपन करेंगे, ब्रैकेट की ईच टर्म माइनस एक्स से मल्टीप्लाई हो जाएंगी, तो ये हो जाएगा plus two x square minus x power three plus x, और यहाँ पर क्या हो जाएगा minus eight plus four x, ये आ गया है ना। अब क्या करेंगे हम सर, कुछ नहीं, x power two plus two x power two, ये हो जाएगा थ्री एक्स पावर टू, ठीक है, माइनस एक्स पावर थ्री, ये भी लिख दिया हमने। सर माइनस टू एक्स है ना, minus two x plus four x क्या मिलेगा, plus two x plus two x plus x plus three x, ये हो गया। माइनस वन माइनस एट क्या हो जाएगा, minus nine. Delta is equal to क्या मिला, minus x power three plus three x power two plus three x minus nine. Determinant मिल गया? हाँ सर मिल गया। क्या है ये सर, पॉलिनोमियल ऑफ एक्स है, कुछ नहीं पॉलिनोमियल ऑफ एक्स ही है, यही तो हमें फाइंड करना था, यही तो बोला गया था भैया पॉलिनोमियल ऑफ एक्स फाइंड कीजिए, हमने फाइंड कर दी, ये हमारा फाइनल सॉल्यूशन है। इसकी पावर क्या है, थ्री है, थर्ड डिग्री हो गई है, थर्ड डिग्री पॉलिनोमियल इक्वेशन, ठीक है ना। आगे बढ़ते, इतना ही है, इतना ही है। सो आज जो मैंने आपको पढ़ाया है ना, क्या क्या पढ़ा हमने सर, हमने थ्री बाई थ्री Determinant को सॉल्व करने के लिए Sarrus rule देखा और हमने देखा Window rule. Sarrus rule बहुत आसान था, तीनों रो को लिखना है, फिर फर्स्ट टू रो को नीचे कॉपी कर देना है, फिर उसके बाद हमको आता है पी और एन फाइंड करना है और Determinant इज इक्वल टू हो जाएगा पी माइनस एन, ठीक है। Window rule में क्या करना है, तीनों रो को लिखना है, एक विंडो बनाना है, विंडो को यहाँ पर तीन रो लिखी यहाँ पर पुट करना है, फिर हमको आता है सॉल्व करते। अभी हमने क्वेश्चन किया वो Window rule से ही था, तो Window rule हमने पढ़ा, Sarrus rule हमने पढ़ा। आई होप, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होंगी। फिर भी कोई डाउट अगर रह जाता है ना किसी क्वेश्चन में या कोई जो हमने मेथड आज पढ़ी उनमें, तो प्लीज़ आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएंगे, हमारे टीम उसका सॉल्यूशन आपको देंगे ना, सॉल्व करके देंगी। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, थैंक यू।